हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे ये जो मोती वाली लेस होती है दुपट्टे में आपने इसको किस तरह लगाना है। इसको दो तरीके से लगाया जाता है, एक तो ओनली मोती दिखाए जाते हैं, इसको अंडरग्राउंड किया जाता है, एक ऊपर से लगाई जाती है। आज हम इसको ऊपर से लगाएंगे। मेरी एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझे बोला है कि हमने मोती की लेस अटैच करनी है, आप हमें ऊपर से लगाना बताएं। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको अंडरग्राउंड लगाना बताऊंगी। इसको सबसे पहले आपने दुपट्टे को प्रेस कर लेना है और साइड से फिनिशिंग दे लेनी है, कहीं भी अनइक्वल ना हो। हल्का सा पहले कपड़े को फोल्ड करेंगे। ये जो दुपट्टे वाला हिस्सा है इसको हमने बिल्कुल दो पॉइंट अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पे सिलाई लगा देनी है।
इसको सुई से कच्चा करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन इसको पहले अच्छी तरह
फोल्ड करते हुए मैं बिल्कुल बारीक सिलाई लगा दूंगी। अब सिलाई लगाने के बाद इसके ऊपर हमने इस लेस को अटैच करना है और लेस का जो कॉर्नर है वो थोड़ा बढ़ा हुआ होना चाहिए। इसको हमने दुपट्टे के बिल्कुल बराबर रखना है, duppatta नीचे से दिखना नहीं चाहिए साइड में, इसके बिल्कुल बराबर रखिए। और यहाँ पे सबसे पहले आपने सिंगल बूट लगा लेना है। डबल बूट में अगर आप लगाओगे तो इसके मोती टूटने शुरू हो जाएंगे। यही रीज़न होता है कि आपकी जो लेस है अच्छे से लगती नहीं है। सिंगल बूट से आपने इसको मोतियों को साइड करते हुए दुपट्टे को लेस के बिल्कुल बराबर रखते हुए सिलाई लगानी है। यहाँ पे डबल सिलाई लगेगी, अभी हम सिंगल सिलाई लगाएंगे। जो डबल वाली सिलाई है वो आप नॉर्मल बूट से भी लगा सकते हैं। इस तरह आपने मोतियों को पहले सेट करना है और सिलाई लगाते जाना है। यहाँ पे देखिए जब मैं सिलाई लगा रही हूँ तो मोतियों को साइड पे भी करते जा रही हूँ और नीचे के दुपट्टे का भी ध्यान रखूँगी और यहाँ पे कॉर्नर बनेगा। अब सिलाई को पहले एंड तक कर लीजिए। एंड तक लगाने के बाद अब लेस को ऊपर की तरफ घुमाएंगे और यहाँ पे कॉर्नर बन जाएगा। मोतियों को आपने बिल्कुल साइड से निकाल लेना है और अब हम कॉर्नर से इसको स्टिच करना शुरू करते हैं। उसी तरीके से हमने दुपट्टे को पहले बराबर रखना है लेस के और इसको इसके ऊपर रखते हुए सिल लेना है। ये जो ऊपर रख के लेस लगाते हैं ये लगानी बहुत ज़्यादा आसान है। बस मेरी सब्सक्राइबर की एक रिक्वेस्ट थी कि आप ज़रूर डालें वीडियो, तो इसलिए मैं डाल रही हूँ। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि बहुत इजी होती है, आपने ये क्यों वीडियो बनाई। ये उन लोगों के लिए है जो अभी सिलाई सीख रहे हैं। तो ये ऊपर से लगा दी है। अगले वीडियो में हम इसको अंडरग्राउंड लगाएंगे। इस पट्टी को हम विजिबल नहीं रखेंगे, नीचे की तरफ हम कोई और पट्टी लगाएंगे और सिर्फ मोती मोती दिखाएंगे। अब इस सिलाई को हमने चारों कॉर्नर बनाते हुए अच्छी तरह अटैच कर देना है और एंड करके मैं आपको दिखाती हूँ।
अब इसका एंड है तो यहाँ पे हमने दो ढाई इंच लेस बड़ी कट कर लेनी है। बड़ी कट करने के बाद इस तरह इसको फोल्ड करेंगे। कम से कम दो इंच तो ज़्यादा फोल्ड कर लीजिए, क्योंकि इसको अंदर से अटैच करेंगे तो मोती हमारे निकलेंगे नहीं। अगर बिल्कुल किनारे से हम इसको अटैच कर देते हैं तो मोती हमारे निकलने शुरू हो जाते हैं और फिर लेस सारी ख़राब हो जाती है। तो इसलिए ये लेस ख़राब ना हो, आप इसको थोड़ा सा बढ़ा कर लगाएँ और यहाँ पर अब ये जो सिलाई है डबल कर देनी है ऊपर की तरफ। मैं इसी बूट से कर दूँगी, अगर आप चाहें तो डबल बूट जो नॉर्मल वाला होता है वो भी लगा सकते हैं। तो इसको पहले सिलाई लगाकर फिर मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो लीजिए लेस हमारी लग चुकी है, बहुत ही बढ़िया इसकी फिनिशिंग आई है, कहीं से भी झोल नहीं आया है। इस तरफ हमारी दो सिलाइयाँ हैं और नीचे की तरफ आपने कलर जो लगाना है वो बिल्कुल दुपट्टे के साथ का लगाना है। तो ये देखिए बहुत ही फॉलिंग वाली लुक इसकी आ गई है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नए डिज़ाइन, नई कटिंग स्टिचिंग के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।